नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ आंखों के डार्क सर्कल को किस प्रकार हटा सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। भागती दौड़ती ज़िंदगी में हम अक्सर अपनी नींद खो बैठते हैं। ऐसे में सेहत से जुड़ी कई परेशानियां हमें घेर लेती है। इन परेशानियों में से एक परेशानी है डार्क सर्कल की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारी आंखें सबसे नाजुक हिस्सा होती है, जिनका ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। आप डार्क सर्कल से बचने के लिए क्या-क्या उपाय नहीं करते हैं, पर मैं आज आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताऊंगी जिनके इस्तेमाल से आप अपनी आंखों का कालापन बहुत ही आसानी से दूर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बात करते हैं पहले उपाय की, जो कि है हल्दी। इसके लिए आपको दो चम्मच हल्दी पाउडर में एक चम्मच दही और नींबू के रस की कुछ बूंदें डालें। इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिक्स करें और फिर पेस्ट बनाकर आंखों के आसपास मौजूद डार्क सर्कल्स पर अच्छी तरह से लगा लें। करीब 15-20 मिनट के लिए पेस्ट को लगा रहने दें और फिर नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। बेहतर नतीजों के लिए हल्दी के इस पेस्ट को हर दिन सोने से पहले लगाएं और फिर देखें डार्क सर्कल किस प्रकार गायब हो जाएंगे। इस उपाय को आप डेली करें। अगर आपने एक दिन भी मिस किया तो आपको परेशानी हो सकती है। अगर आप अपनी आंखों को खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ अगला उपाय। ऑरेंज जूस में ग्लिसरीन मिलाएं और डार्क सर्कल पर लगाकर 20 मिनट के लिए छोड़ दें और फिर पानी से धो लें। इसे हफ्ते में तीन बार करें। यह आपकी आंखों के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है टमाटर। टमाटर के जूस को आंखों के आसपास लगाएं और 20 मिनट तक लगाकर रहने दें, फिर पानी से धो लें। इससे आपकी आंखें बहुत ही सुंदर हो जाएगी और आपकी आंखों का कालापन बहुत ही आसानी से ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है खीरा। खीरे के जूस को हर दिन डार्क सर्कल पर लगाएं और 15 मिनट बाद साफ पानी से धो लें। डार्क सर्कल कम होते हुए आपको नज़र आ जाएंगे। यह आप हर दिन कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले उपाय की, जो कि है विटामिन ई। विटामिन ई से भरपूर बादाम का तेल भी डार्क सर्कल के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे डार्क सर्कल बहुत ही आसानी से दूर हो जाते हैं। रात को सोते समय आपको डार्क सर्कल पर बादाम का तेल लगा लेना चाहिए। इससे आपकी आंखों का कालापन बहुत ही आसानी से दूर हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको बेसन का भी इस्तेमाल कर लेना चाहिए। बेसन बेसन में ज़रा सा गुलाब जल डालकर और अपनी आंखों पर लगा लें। इसका पेस्ट बनाकर अपनी आंखों पे लगाएं। कम से कम आपको 20 मिनट तक इसे लगा रहने देना है। उसके बाद में आप साफ पानी से अपने चेहरे को धो लें। फिर आप देखेंगे कि आपकी आंखों के डार्क सर्कल किस प्रकार ख़त्म हो गए हैं। तो देखा फ्रेंड्स आपने, यह थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।